नमो नारायण, नमो नारायण। जय गौ माता, वंदे मातरम। भारती को प्रणाम और हृदय से ओम शाम शनिश्चराय। प्रिय दर्शकों, मित्रों, साथियों, संघर्ष से कभी डरना नहीं चाहिए, क्योंकि ये वो कहानी है जो सफल होकर सबको सुनाती है। नमो नारायण, नमो नारायण। 2024 का नौवां महीना यानी सितंबर 2024, सितंबर 2024 का महीना कैसा रहेगा उसका मासिक राशिफल लेकर आपके सामने हूं। और सभी दर्शकों को सोमवती अमावस्या, हरितालिका तीज, अनंत चतुर्दशी की मेरी ओर से बहुत बहुत बधाई। मित्रों, 6 सितंबर को हरितालिका तीज है और ये भारत में धूमधाम से मनाया जाता है। हरितालिका तीज का व्रत सुहागन स्त्रियां अपने पति की लंबी उम्र और अविवाहित युवतियां मनोवांछित वर प्राप्ति के लिए करती हैं। ऐसा माना जाता है कि माता पार्वती और शिव अपनी पूजा करने वाली सभी भक्तों को अटल सुहाग का वरदान देते हैं और जीवन में अच्छा साथी मिले आशीर्वाद देते हैं। लेकिन उससे पहले यानी 2 सितंबर को सोमवती अमावस्या है और जो जीवन का अनुभव है, सोमवती अमावस्या वर्ष में एक या दो बार ही पड़ती है और सोमवार का दिन चंद्रदेव को समर्पित है और चंद्रदेव महादेव के भाल पर विराजमान है और चंद्रदेव मन का कारक है और मन ही मनुष्य का मोक्ष और बंधन का कारण है। इस मन से संबंधित शामपाउंड विपदाएं, परेशानियां, दोष कैसे दूर हो, महादेव को कैसे प्रसन्न करें कि मन पर आप सवार हो जाए। सोमवती अमावस्या को देवाधिदेव महादेव और मां पार्वती की विशेष पूजा और व्रत का विधान है। साथ ही पितृ कैसे प्रसन्न हो, पितरों का तर्पण सोमवती अमावस्या को किया जाता है और पितरों का आशीर्वाद दिया जाता है। मित्रों साथियों, 18 सितंबर 2024 से गणनाओं के आधार पर कहीं कहीं 17 सितंबर भी कहा है, लेकिन 18 सितंबर 2024 से पावन पितृपक्ष का आरंभ हो रहा है, क्योंकि 17 सितंबर को अनंत चतुर्दशी व्रत है और शायद 18 को महालय श्राद्ध है, पूर्णिमा का श्राद्ध है। उदय तिथि 17 तारीख को लग जाएगी, ऐसा क्या ग्यारह बजकर, इसीलिए मैं कह रहा हूं कि 11 बजे पूर्णिमा प्रारंभ होगी। उदय तिथि के हिसाब से 17 को नहीं होकर जो श्राद्ध पक्ष है वो 18 सितंबर से शुरू होगा, पूर्णिमा 18 को। तो 18 सितंबर से 2 अक्टूबर तक श्राद्ध पक्ष है। पितृपक्ष का समापन सर्वपितृ अमावस्या के साथ 2 अक्टूबर बुधवार के दिन समाप्त होगा। क्या कुछ है इस, इस बार खास पितृपक्ष में, और लाल किताब के अनुसार पितृपक्ष ऋण चुकाने के लिए क्या क्या उपाय, ये सारी चर्चाएं इस बार मैं करूंगा। साथ ही कैसा रहेगा सितंबर 2024 का महीना मैं आपके राशिफल की चर्चा करूंगा ग्रह नक्षत्रों के हिसाब से। सितंबर के महीने में राशिफल क्या संकेत दे रहा बारह के बारह राशियों के लिए, और सितंबर महीने में किन किन ग्रहों का राशि परिवर्तन वो भी मैं आपको बता रहा हूं। इस माह तीन ग्रहों का, जैसे सूर्यदेव, बुधदेव और शुक्रदेव का राशि परिवर्तन होगा। सबसे पहले 4 सितंबर को बुधदेव सिंह राशि में प्रवेश करेंगे, 4 सितंबर को सूर्यदेव कन्या राशि में प्रवेश करेंगे, 18 सितंबर को शुक्रदेव अपनी नीच राशि कन्या से निकल अपनी उच्च, अपनी राशि, अपनी स्वराशि तुला में प्रवेश करेंगे। 23 सितंबर को पुनः बुधदेव सिंह राशि से निकल कन्या राशि में आएंगे। मंगलदेव मिथुन राशि में संचरण करेंगे, बृहस्पतिदेव वृषभ राशि में संचरण करेंगे, शनिदेव अपनी मूल त्रिकोण राशि कुंभ में और राहुदेव मीन राशि में और केतुदेव कन्या राशि में संचरण करेंगे। सितंबर के महीने में शनिदेव और बुधदेव वक्री अवस्था में है, राहुदेव शनिदेव के नक्षत्रों में है और बृहस्पतिदेव वृषभ राशि में है। मैदनी ज्योति अच्छा संकेत नहीं दे रही है। राष्ट्रहित में मेरा निवेदन है कि राष्ट्र के सम्मानित व्यक्तियों को राष्ट्रहित में सोचना होगा। अमर्यादित भाषा, राष्ट्र में राजनीतिक उठापटक का संकेत और सीमाओं पर विशेष सावधानी का संकेत नजर आ रहा है। और भूस्खलन, जल को लेकर, बाढ़ को लेकर, ये आप जानते हैं, ये आप सभी जानते हैं कि इस समय जिस तरह ग्रह योगा योग है, क्योंकि वृषभ राशि में बृहस्पति है, प्राकृतिक दुर्घटनाओं का प्रबल संकेत है। जब वृषभ राशि में बृहस्पति देव आए थे तब मैंने राष्ट्र से निवेदन किया था कि वृषभ राशि में बृहस्पति देव 25 अप्रैल 2025 तक बहुत सी ऐसी घटनाएं देखने को मिलेगी जहां जान माल का नुकसान है। इस समय जिस तरह के ग्रह योगा योग है, हमें अपनी पूर्व क्षेत्र की, उत्तर पूर्व क्षेत्र की संपूर्ण सीमाओं पर विशेष सावधानी का संकेत नजर आ रहा है। वहां नकारात्मक हलचल का संकेत नजर आ रहा है ग्रह ग्रह नक्षत्रों के साथ विशेष सावधानी बरतनी पड़ेगी और प्राकृतिक प्रकोप भी है। सितंबर का महीना, जैसे मैंने आपको कहा कि पितरों को कैसे प्रसन्न करें, मैं बहुत कुछ इसमें बताऊंगा। पितरों को प्रसन्न कर कृपा प्राप्ति हो जाए, इसके लिए मैं उपाय बताऊंगा, क्योंकि पितरों को जब हम प्रसन्न करेंगे उनकी कृपा से हमारे जीवन में खुशियां आएगी। तो बहुत से उपाय है। और विशेष रूप से Gurumantra With Daati Maharaj पर हर राशि का एक अलग वीडियो मिलेगा। क्या है पितृदोष, क्या है उसका समाधान, मैं प्रत्येक राशि का अलग अलग भी बताऊंगा और राशिफल में भी बताऊंगा कैसे भाग्य की उन्नति है कि आप पितरों के लिए कुछ उपाय करें। सितंबर 2024 का महीना संपूर्ण ग्रह योगायोग के हिसाब से क्या संकेत दे रहा है, इस विषय पर मैं विस्तृत से बताने की कोशिश करूंगा। फिर दर्शकों, मित्रों, साथियों, ये जो राशिफल है ना, ये चंद्र राशि नाम राशि पर आधारित होता है और ये महिलाओं के लिए भी है, पुरुषों के लिए भी, ये भी है, बड़ों के लिए भी है, बच्चों के लिए, सबके लिए ये राशिफल है। लेकिन ये जनरल प्रोडक्शन है। आप व्यक्तिगत अपने बारे में जानना चाहते हो तो नीचे नंबर आ रहा है, आपकी जन्म कुंडली के हिसाब से मैं आपका सेवा में सदा हाजिर रहता हूँ। लेकिन मैं आपसे ये कहता हूँ, भाई मेरा समय चाहिए तो गाय सेवा करिए, गौ माता की सेवा, जरूर करें। गौ माता की सेवा ही मेरा उद्देश्य है इस प्रोग्राम को लाने का। दूसरा मेरा विनम्र निवेदन है कि मैं हथेली में सरसों नहीं उगाता हूं, ना मैं प्रजापिता ब्रह्मा हूं और ना कोई बहुत बड़ा भविष्यवक्ता हूं। भारत की सनातन संस्कृति से प्यार करता हूं। ज्योतिष मेरा प्रिय विषय है और ये अद्भुत विषय है। ज्योतिष के इस 40-50 साल की यात्रा में से कुछ बूंदे गुरु कृपा की जो मुझे प्राप्त हुई, उस आधार पर मैं कुछ कहने आता हूँ। संभव है जो मैं कह रहा हूँ गलत भी हो सकता है। सेकंड ओपिनियन का अधिकार सदा आपके पास रहा है। न भय, न भ्रम, न भ्रांति, न विवाद, न तर्क। सेकंड ओपिनियन हमेशा आप ले लीजिएगा साथियों, मुझे अच्छा लगे। अब मैं बात करूंगा राशि चक्र, भा चक्र की तीसरी राशि यानी मिथुन राशि। मिथुन राशि वालों के लिए सितंबर 2024 का महीना नक्षत्र गणनाओं के आधार पर राशिफल का क्या संकेत दे रहा है, कैसा रहेगा सितंबर 2024 नक्षत्र गणनाओं के आधार पर मिथुन राशि वालों। मिथुन राशि, कुछ बातें पहले कर लूं और नकारात्मक पहलू पहले बताऊंगा। मित्रों साथियों, आपका एक ऐसा गुण है जो आपको हमेशा परेशान करता है, और वो है कि आप उन लोगों के साथ अच्छे संबंध नहीं रखते जो उबाऊ है। आप बहुत ज्यादा मूडी होते हैं, बहुत जल्दी किसी चीज से उब जाते हैं। आपको अपने सभी तरह के रिश्तों से समय समय पर थोड़ा सा स्पेस चाहिए। यदि आपको रिश्ते में स्पेस और समय नहीं मिलता है तो आप बहुत जल्दी क्रोधित भी हो जाते हैं। लेकिन, लेकिन आपका व्यवहार मिलनसार है, बहुत बात तो नहीं है, आप सामाजिक और प्रेम स्वभाव के व्यक्ति हैं आप, इसलिए आपको पार्टी करना भी पसंद है। आपके अपने आसपास के लोग कैसे खुश रहेंगे वो आप बेहतर जानते हैं। अजनबी इस बात को कभी महसूस ही नहीं कर पाएगा कि आप उनके लिए अजनबी है। आप अजनबियों से भी ऐसी बात आसानी से बात शुरू कर लेते हैं। आप बहुत सहजता से लोगों के साथ घुल मिल जाते हैं। आपको स्थिर बैठना पसंद नहीं है। आप अपने जीवन में नित्य कुछ नया करना चाहते हैं। आप बहुत ऊर्जावान हैं, उत्पादक हैं। आप अपने साथी की बहुत देखभाल करते हैं और तुलनात्मक रूप से आप अपने पार्टनर को ज़्यादा प्यार करते हैं। मिथुन राशि वालों, आपकी बेहतरीन कैरियर विकल्प है एक कुशल, क्योंकि आप बहुत कुशल हैं वार्ता में, तो कुशल वार्ताकार और आमतौर पर राजनीति और व्यापार में उत्कृष्टता प्राप्त करते हैं। संचार, पत्रकारिता, यात्रा, पर्यटन, मीडिया, बातचीत, दुभाषिया, प्रवक्ता, भाषा विज्ञान के जुड़े क्षेत्रों में आपको अच्छी सफलता मिली। लेखन में, सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट में, जनसंपर्क में, परियोजना प्रबंधक में, वैज्ञानिक, शिक्षक, इंजीनियर, विक्रेता, वकील, उपदेशक, में भी कैरियर आपका बहुत अच्छा हो सकता है। अब सितंबर 2024 का महीना गणना गणनाओं के हिसाब से राशिफल का क्या संकेत दे रहा है, इस पे आऊं उससे पहले बात करते हैं आपके लिए ग्रह गोचर किस प्रकार की स्थिति बना रहे हैं सितंबर 2024 के महीने में, उसे थोड़ा समझने का प्रयास करें। मिथुन राशि वालों के लिए राशि अधिपति बुधदेव 4 सितंबर को सिंह राशि तीसरे भाव से संचरण करेंगे, जहां सूर्यदेव पहले से विराजमान है। दोनों ग्रहों की सप्तम पूर्ण दृष्टि नवम भाव पर रहेगी। 16 सितंबर को सूर्यदेव कन्या राशि चतुर्थ भाव में शुक्रदेव वो केतुदेव के साथ संचरण करेंगे और 18 सितंबर को शुक्रदेव तुला राशि पंचम भाव में संचरण करेंगे। 23 सितंबर को बुधदेव कन्या राशि चतुर्थ भाव में आ जाएंगे और सप्तम दशि से दसम भाव को देखें। मंगलदेव पूरे माह मिथुन राशि लगन भाव में, बृहस्पतिदेव वृषभ राशि बारहवें भाव में, शनिदेव अपनी मूल त्रिकोण राशि कुंभ में वक्री अवस्था में भाग्य स्थान में योग कारक अवस्था में संचरण करेंगे और राहुदेव मीन राशि दसम भाव में। यह है मिथुन राशि वालों के लिए सितंबर 2024 के महीने के संपूर्ण ग्रह योगायोग। मिथुन राशि वालों के लिए सितंबर का महीना गणना गणना कैसा रहेगा, गणना राशि परिवर्तन का किस क्षेत्र पर क्या प्रभाव देखने को, किन किन क्षेत्रों में विशेष सावधानी बरतेगी, क्या भाग्य पक्ष में देगा, क्या आपके लिए भाग्य उदय का खास मंत्र है, इन विषय पर गणनाओं के आंकलन साथ मैं अपने विचार भी आपके सामने रखूंगा। इसके साथ ही विस्तार से बात भी करूंगा कि कामकाज, कारोबार, नौकरी, व्यवसाय, समाज, स्वास्थ्य के हिसाब से कैसा रहेगा महीना आपका। अब मैं जो ग्रह योगायोग थे, जो ग्रह योगायोग थे, उन ग्रह योगायोग के हिसाब से मोटा मोटा कैसा रहेगा सितंबर 2024 का महीना, इस पर बात कर रहा हूं। मिथुन राशि वालों, कामकाज, कारोबार, नौकरी, समाज, परिवार, स्वास्थ्य के हिसाब से सितंबर का महीना आपके लिए ठीक ठाक रहेगा। सकारात्मक सोच, कार्य के प्रति ईमानदारी, अपनों के साथ इस महीने नौकरी, व्यवसाय और कामकाज में अच्छी सफलता हासिल करेंगे, परंतु आर्थिक मोर्चे पर थोड़ी सी उठापटक भी है। यह उठापटक आपकी लापरवाही और बेवजह की चतुराई दिखने से होगी, इस बात पर ध्यान रखें। इसलिए व्यर्थ की चतुराई और अहंकार से बचें। इस महीने नए कारोबारी संबंध बनेंगे, देश विदेश से आर्थिक लाभ के संकेत है, लेकिन प्रस्तुति ज्यादा देर तक नहीं रहेगी। माह के आरंभ में कामकाज, शिक्षा और नौकरी को लेकर आपकी कार्यशैली की वजह से कुछ अड़चने हैं, लेकिन थोड़ा सा धैर्य रखें, संयम रहे, अपनों की सलाह से काम करें तो सफलता आपका दामन चूमेगी। कामकाज बनेंगे, लाभ भी मिलेगा। पारिवारिक और सामाजिक वातावरण सुकून के लिए अच्छा समय, बस थोड़ा सा संयम और धैर्य का परिचय चाहिए, संतुलन चाहिए, सामंजस्य चाहिए आपस में। थोड़ा सा पारिवारिक आवश्यकता पर ध्यान और परिवार के साथ बैठे और उनकी सुनेंगे तो कामकाज, कारोबार, नौकरी, परिवार, समाज और परिवार में बहुत अच्छा संतुलन बढ़ेगा। समझौतावादी नीति से काम करना अच्छा रहेगा, इससे पारिवारिक एकता बनी रहेगी। हाँ, गोचरीय संकेत रहेगी, दैनिक दिनचर्या ठीक रखनी होगी, नहीं तो स्वास्थ्य संबंधी परेशानियां है। ये था मोटा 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 कि मिथुन राशि वालों के लिए सितंबर का महीना कैसा रहेगा। अब मैं जो बात करूंगा वो करूंगा। मिथुन राशि वालों को सितंबर के महीने में जब ये ग्रह योगायोग आपस में दृष्टि संबंध, युति संबंध बनाएंगे, तब क्या प्रभाव पड़ेगा आपके कामकाज, कारोबार, नौकरी, व्यवसाय, समाज, परिवार, स्वास्थ्य और शिक्षा पर। और सबसे पहले मैं परिवार पर आ रहा हूं। माह के आरंभ में राशि अधिपति बुधदेव कुटुंब भाव में संचरण कर रहे हैं। तेईस सितंबर को बुधदेव सिंह राशि सूर्यदेव के साथ बुधादित्य योग में संचरण करेंगे। बृहस्पति देव की पंचम दृष्टि सुख भाव पर है, सप्तम दृष्टि छठे भाव पर, नवम दृष्टि अष्टम भाव पर है। सामाजिक सेवाओं का अवसर मिलेगा, आपसी रिश्तों में मजबूती आएगी, परिवार में खुशी के समाचार मिलेंगे। छोटे भाई बहन और संतान को मन उनको सफलता प्राप्त होने से मन प्रफुल्लित और प्रसन्नचित रहेगा। मित्रों का अच्छा सहयोग प्राप्त होगा और मित्रों के साथ आसपास घूमने और यात्राओं का योग भी है। वैवाहिक जीवन खुशियों से भरा रहेगा। मिथुन राशि वालों के लिए सितंबर माह के प्रारंभ में सामाजिक और पारिवारिक दृष्टिकोण से समय प्रसन्नता और खुशी का संकेत दे रहे हैं। पारिवारिक सदस्यों, मित्रों, पास पड़ोस, भाई बहन, माता पिता का पूर्ण सहयोग प्राप्त होगा। खेलकूद से जुड़े विद्यार्थियों के लिए अपनी प्रतिभा दिखाने का पूर्ण अवसर सितंबर का महीना दे रहा है। नेतृत्व क्षमता में सुधार होगा, अपनी अलग पहचान बनाने में आप सफल होंगे, लेकिन माह के उत्तरार्ध में थोड़ी सी सावधानी है। कहाँ? तो पैतृक संपत्ति के मामले। जब सूर्यदेव चतुर्थ भाव में संचरण करें तो माता के स्वास्थ्य को लेकर थोड़ी सी सावधानी। ऐसा नहीं है कि कामकाज, कारोबार, नौकरी में उत्तम अवसर नहीं मिलेंगे, व्यापार में बढ़ोतरी नहीं होगी, आप जमीन खरीद सकते हैं, प्रॉपर्टी खरीद सकते हैं, घर में रेनोवेशन कर सकते हैं, लेकिन थोड़ा सा एटीट्यूड को लेकर सावधानी बरतें और माता के स्वास्थ्य को लेकर लापरवाही नहीं करें। सुख भाव में अठारह सितंबर तक शुक्रदेव नीच राशि में संचय करें केतुदेव के साथ, तो अनावश्यक तनाव, अपनों के साथ विवाद ये नहीं हो, इसलिए समझौतावादी नीति अपनाएं। प्रतिकूल परिस्थितियों का सामना नहीं करना पड़े, अपनों की राय लेकर, अपनों की सलाह लेकर काम करें। लेकिन आपके जीवन साथी का सहयोग आपको बहुत अच्छा रहेगा। उनके सहयोग से बहुत सी प्रतिकूल पारिवारिक परिस्थिति से अब छुटकारा मिल जाएगा। ससुराल पक्ष सहयोगी साबित होगा और ननियाल और ददियाल पक्ष से शुभ समाचार प्राप्त होंगे। लेकिन इस महीने माता के स्वास्थ्य पर आपको विशेष ध्यान देना होगा। थोड़ा सा मीठा बोलने का प्रयास करें, क्रोध पर अंकुश रखें। वैसे इस महीने घर में विशेष खुशी और रौनक का वातावरण भी मुझे नजर आ रहा है। आपको खाली संयम और धैर्य के प्रति रहना था। ये था परिवार और सामाजिक स्थिति के बारे में सितंबर दो हज़ार चौबीस के महीने की। अब मैं बात करूंगा आपके कामकाज, आपके कारोबार, आपकी नौकरी, आपकी आर्थिक परिस्थिति। सितंबर के आरंभ में राशि अधिपति बुधदेव लगन और चतुर्थ भाव के स्वामी धन भाव में संचरण करेंगे और धन भाव में विराजमान बुधदेव की सप्तम दृष्टि अष्टम भाव पर रहेगी। चार सितंबर को बुधदेव अपनी मित्र राशि सिंह में सूर्य देव के साथ बुध आदित्य योग में तीसरे भाव में संचरण करेंगे। काल पुरुष की कुंडली में तीसरे भाव के अधिपति स्वयं बुधदेव भी है। तेईस सितंबर को बुधदेव अपनी मूल त्रिकोण राशि उच्च राशि कन्या में शुक्रदेव के साथ संचरण करेंगे। कारोबार, कामकाज, नौकरी, आर्थिक परिस्थिति के हिसाब से समय अनुकूल रहेगा। ये समय कारोबार और नौकरी लिहाज से अनुकूलता का संदेश लेकर आ रहा है। उन्नति के अवसर प्राप्त होंगे, कार्य व्यवस्था का विस्तार होगा, एक से अधिक आय के साधन प्राप्त होंगे, महत्वाकांक्षाएं पूरी होगी, साहस और पराक्रम का पूरा लाभ मिलेगा, अपनी क्षमता और सामर्थ्य दिखाने का अवसर प्राप्त होगा और रोजगार के साधन उपलब्ध होंगे। इस समय सामाजिक सरोकार बढ़ेगा, इसका प्रत्यक्ष लाभ आपको कारोबार में देखने को मिलेगा। इस समय कारोबार में किसी का सहयोग आपकी किस्मत बदल सकता है। यदि आप एजुकेशन के क्षेत्र में काम करते हैं, आपका स्कूल है, कॉलेज है, यूनिवर्सिटी है, कोचिंग सेंटर है, आप पढ़ाते हैं, इसमें स्टेशनरी का कारोबार या खाद्य सामग्री का व्यवसाय, कपड़ों का व्यापार है, फूड प्रोडक्ट, सेल परचेज, पत्रकारिता, मीडिया है, फिल्म इंडस्ट्री है, लॉ का क्षेत्र है, न्यायालय है, इस क्षेत्र में आप काम करते हैं, थोड़ा सा धैर्य से काम लिया ना तो सफलता में चार चांद लग जाए। लेकिन संयम और धैर्य का दामन पकड़ना होगा। महत्वपूर्ण निर्णय में जल्दबाजी नहीं करेगा। जरूरी कार्य में पूंजी निवेश दूसरे सप्ताह से आरंभ करिएगा, पहले सप्ताह में बहुत अच्छा रहेगा। धीरे धीरे प्रश्न में सुधार होगा। बस जल्दबाजी में निर्णय नहीं ले, सोच समझ कर काम करें, थोड़ी सी मेहनत, आर्थिक सुधरता बढ़ेगी। बृहस्पति देव बारहवें भाव में विराजमान कर पंचम दशि, चतुर्थ भाव, सप्तम दशि, छठा भाव और नवम दशि, अष्टम भाव को देख रहे। किसी प्रभावशाली व्यक्ति का साथ मिलने से आजीविका के क्षेत्र में विस्तार होगा। नौकरी संबंधी मसले हल होंगे। छोटी मोटी यात्राओं में लाभ मिलेगा। लेखन, पत्रकारिता, खेल से जुड़े जातकों को विशेष सफलता मिलेगी। गोचर संकेत धन बढ़ेगा, अनावश्यक खर्चों में कमी आएगी, परिवार में अनुकूलता आएगी। बस थोड़ी सी सावधानी, अपने व्यवहार में को अच्छा रखना, आत्मविश्वास को मजबूत रखना, आलस्य और प्रमाद को अपने ऊपर हावी नहीं होने देना। हाँ, बृहस्पति देव के बीज मंत्र का जाप करना आपके लिए उत्तम रहेगा। ओम ग्राम ग्रीम ग्राम श गुरुवे नमः, और इसके साथ साथ ओम ब्राम ब्रीम ब्राम श बुधाय नमः। एक हरा धागा और एक पीला धागा अपने गले में डाल दीजिए, दोनों डाल दीजिएगा पूरे महीने, बहुत अच्छा रहेगा। तो जो छोटी मोटी व्यवसायिक उठापटक वो शांत हो जाएगी। 18 सितंबर तक शुक्रदेव अपनी नीच राशि कन्या में संचरण केतु देव के साथ। ऐसे अवस्था में 18 सितंबर तक कुछ चीजों पर विशेष ध्यान रखें। विशेष रूप से नया कार्य बिना बुजुर्गों की सलाह आरंभ नहीं करें, किसी को उधार धन नहीं दे, आर्थिक पक्ष पैनी दृष्टि रखे, ना कर्ज दे न कर्ज ले, इस बात को गाढ़। लेकिन 18 सितंबर के बाद जब शुक्रदेव अपनी राशि तुला में संचरण करेंगे तो आर्थिक सुदृढ़ता आएगी, आर्थिक सुदृढ़ता का उपभोग करेंगे, धन संबंधी वैभव में वृद्धि रहेगी और आपके लिए बड़ा अच्छा समय है। आप युवा हैं, आप विद्यार्थी हैं, कामकाज, कारोबार, नौकरी, व्यवसाय, समाज, परिवार, आर्थिक पक्ष को लेकर मुझे ज्यादा परेशानी नजर नहीं आ रही है। यह अलग बात है कि पंचम भाव के स्वामी शुक्रदेव बारहवीं और पंचम भाव के स्वामी होकर 18 सितंबर तक नीच राशि कन्या में केतुदेव के साथ संचरण करेंगे, लेकिन आप मेहनत, परिश्रम, संघर्ष करेंगे तो सफलता आपका दामन चूमेगी। हाँ, आलस्य और प्रमाद को अपने ऊपर हावी नहीं होने दें। और यह मैं जरूर कहूंगा कि आप युवा है, विद्यार्थी हैं, कैरियर और एजुकेशन के हिसाब से 18 सितंबर तक कैरियर और एजुकेशन को लेकर समाज और कामकाज लेकर लापरवाही नहीं करें, अनैतिक कार्य से दूर रहे, तथाकथित मित्र मंडली से दूर रहेंगे तो अच्छा रहेगा। कैरियर हो चाहे कामकाज हो चाहे कारोबार हो चाहे शिक्षा का मामला हो, महत्वपूर्ण विचार मसले को सोच विचार कर करें तो अच्छा रहेगा।
पारिवारिक सदस्यों की सलाह पर गौर करना बहुत जरूरी होगा। Engineer, medical, management, BBA, MBA, IIT, BTech का क्षेत्र अध्ययन के लिए लाभ का संकेत दे रहा है, परंतु पढ़ाई पर ध्यान देना होगा। पुनः याद दे रहा हूं, तथाकथित मित्रों से सावधान रहना पड़ेगा। खानपान और रात्रि भ्रमण में विशेष सावधानी बरतनी होगी। इन चीजों पर ध्यान दिया तो इस महीने पंचम भाव के स्वामी शुक्रदेव अठारह सितंबर स्वराशि तुला में प्रवेश कर जाएंगे। स्वराशि में आते ही शिक्षा संबंधी सारे कोर्सेज को आप सहजता से कंप्लीट करेंगे। विभागीय परीक्षा, कंपटीशन, प्रतियोगी परीक्षा में आप शानदार प्रदर्शन करेंगे। अठारह सितंबर तेईस सितंबर तक विद्यार्थियों के लिए गोल्डन पीरियड है, ये बहुत सुंदर पीरियड, आपको लाभ मिलेगा। अब सितंबर के महीने में अद्भुत तीन उपाय बता रहा हूं और ये आपने कर लिया तो ये महीना आपके लिए खुशियों से भरेगा। सबसे पहले मैं भाग्य उन्नति का अद्भुत मंत्र बता रहा हूं। एक सितंबर से लेकर तीस सितंबर तक हर रोज सूर्य उदय से पूर्व अपने पूजा स्थान में नित्य कर्म स्नान और शुद्ध देसी घी का चौमुखा घी, घी का दीपक जलाएगा। शुद्ध वस्त्र पहने, शुद्ध आसन में बैठकर ओम महामंत्राय च विद्महे वाराय च मनोराय धीमहि तनु उन्मत्त भैरव प्रचोदयात्। ये भैरव देव का अद्भुत मंत्र है, गायत्री है, तीन माला जाप। इस महीने आप नियम बना दीजिएगा, भाग्य आपके पक्ष में करवट ले। अठारह सितंबर से दो अक्टूबर तक श्राद्ध पक्ष है। हर रोज सूर्योदय से पूर्व और सूर्यास्त के बाद उपलों पर गूगल का धूप पूरे घर में करना शुभ रहेगा। हर रोज रात्रि में श्रद्धानुसार साबुत मूंग भिगाइए, सुबह बाजरा और साबुत मूंग पक्षियों को डाल दीजिएगा। अब ये लगातार पूरे श्राद्ध पक्ष कर लीजिएगा, संपूर्ण पितृपक्ष संबंधी जो पितृदोष संबंधी परेशानी उससे मुक्ति मिलेगी और ये महीना आपके लिए खुशियों से बीतेगा और पितरों की कृपा प्राप्त होगी। मिथुन राशि वालों के लिए सितंबर का महीना स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से अच्छा संकेत नहीं रहे। अनावश्यक संबंधी परेशानी का संकेत है। पुरानी बीमारी पुनः हो सकती है। स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से चिकित्सा में लापरवाही नुकसान देगी। तकलीफ होने पर तुरंत चिकित्सा का सहारा लीजिए, तुरंत डॉक्टर से संपर्क आए, अन्यथा नुकसान हो सकता है। अब ये महीना आपके लिए उत्तम भेजे, आपके कार्यों में सफलता मिले, आपके लेन देन के मसले ठीक रहो। तो गणेश जी के मंदिर में हर बुधवार को मोदक का भोग लगाए और कन्याओं को मोदक बांट दीजिए। कैरे में उठापटक है, कामकाज में परेशानी, व्यवसाय में समस्या आ रही। बुधवार दिन हरा पालक और हरी चूड़ियां किसी निर्धन गरीब विधवा मुस्लिम महिला को दान में देंगे तो उत्तम रहेगा। ये चार बुधवार दे दीजिएगा, आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। नमो नारायण। मिथुन राशि वालों, पितृदोष को लेकर मैंने बहुत कुछ अब आपको बताया है। अब सितंबर के महीने में मिथुन राशि वाले लोग विशेष क्या उपाय करें कि पितरों की कृपा प्राप्ति हो और कैरियर और कारोबार में लाभ मिले। तो सबसे पहला उपाय है कि हर रोज रात्रि में श्रद्धानुसार साबुत मूंग भिगो दीजिए। सुबह सुबह श्रद्धानुसार साबुत मूंग और बाजरा पक्षियों को डाल दीजिएगा। उसके बाद उसके बाद देसी गाय के उपले पर अग्नि प्रज्वलित कर पूरे घर में गूगल का धूप करना अति उत्तम रहेगा और उसमें थोड़ी सी जावित्री डाल देंगे तो सोने में सुहागा होगा, संपूर्ण नकारात्मक ऊर्जा से पीछा छूटेगा। आपके घर की दक्षिण दीवार में अपने पूर्वजों का, अपने पितरों का श्री विग्रह यानी फोटो लगाइएगा। हर रोज श्रद्धा पर पंचोपचार पूजन करें, धूप दीप नैवेद्य पुष्प अक्षत अर्पित करें, चंदन की धूप जलाएं।
सुगंधित पुष्प और पुष्पमाला पहनाए। ओम पितृदेवता भयो नमो इस मंत्र का जाप करें। हर रोज सुबह शाम पूर्वजों के नाम पर दीपक जलाना बहुत जरूरी है श्री विग्रह के सामने दक्षिण दिशा में। और रोज 18 अक्टूबर से लेकर 2 अक्टूबर तक हर रोज पूर्वजों के नाम पर गरीब निर्धन जरूरतमंद व्यक्ति को भोजन, जो आपके घर में पक रहा है वो गरीब को भोजन कराने के बाद भोजन करिएगा। जिस दिन अपने पूर्वजों की मृत्यु तिथि हो, किसी सदाचारी ब्राह्मण से पितृ पूजन कराए और पितरों के नाम से तर्पण करें। किसी पवित्र नदी में या सरोवर में ये पूजन करें तो सोने में सुहागा। अपने घर में भी कर सकते। जो भोजन आपको पूर्वजों को पसंद था उस दिन वो भोजन अवश्य बनाए और जरूरतमंद और ब्राह्मणों को अवश्य भोजन कराए। आप सामर्थ्यवान है, आपके पूर्वजों की मृत्यु तिथि के दिन किसी गरीब निधन कन्या को विवाह में सहयोग कर दीजिएगा, पितरों की कृपा रहेगी। मिथुन राशि वालों, पितरों के नाम पर कहीं भी पीने की पानी की व्यवस्था करिए, प्याऊ लगाइएगा, पितर आपके प्रसन्न रहेंगे। ये उपाय आप करेंगे तो पितरों संबंधी संपूर्ण परेशानी से आपको छुटकारा मिल जाएगा। न मनाए, न मना रहे। मित्रों साथियों, ये था मिथुन राशि वालों के लिए सितंबर महीने का राशिफल नक्षत्र गणनाओं के आधार पर मेरा निजी आकलन। न भय न भ्रम न भ्रांति विवाद न तर्क, शकन उपनयन का अधिकार आपका था, आपका है और आप ही का रहेगा। मानो न मानो ये आपकी मर्जी। हाँ, आकलन मेरा था और मेरे से कोई भूल हो गई हो तो दोनों हाथ जोड़ो, आपसे क्षमा मांगता हूँ। आप सुखी रहें, आप स्वस्थ रहें, समृद्धिशील रहें। शनिदेव के चरणों में मेरी प्रार्थना। न मना रहे। राजस्थान का हर व्यक्ति जानता है कि Daatimaharaj गायों से बहुत प्यार करते हैं, बेटियों से बहुत प्यार करते हैं। हजारों सैकड़ों बेटियों के लिए जीवन के लिए मैंने अपना संपूर्ण जीवन दिया है और ये मेरा शौक था, मेरी राष्ट्र की धरोहर थी और ये करना मेरा कर्तव्य और कर्म था। मैं आपको किसी वजह से नहीं सुना रहा हूँ, बस खाली बता रहा हूँ कि ये मेरा जीवन का लक्ष्य रहा है। मनुष्य हूँ और मानव होने के नाते मेरा कर्तव्य है कि मैं अपनी राष्ट्र की सेवा करूं। मैं इस राष्ट्र का नागरिक हूं। 30 सालों से मैं बेटी बचाओ और गौ सेवा में अपना जीवन इस राष्ट्र के साथ लगाया है। वर्तमान परिस्थितियां आर्थिक दृष्टिकोण से मेरी अनुकूल नहीं है। धन नहीं मांग रहा हूं कि मुझे आप पैसे दीजिए, नहीं, पहले भी कभी नहीं मांगा और अब भी मैं नहीं कह रहा हूं। और ये मेरा अहंकार नहीं है, क्योंकि धन को लेकर मैं राष्ट्र के सामने कभी नहीं आया था। हमेशा मैंने ये कहा कि साहब सेवा करिए आप, मैं भी सेवा करता हूं, आप भी सेवा करिए, धन नहीं चाहिए। लेकिन वर्तमान में जो आर्थिक परिस्थिति है वो मेरे को ये कहने के लिए मजबूर कर रही है कि शनिधाम गौशाला की गायें दुखी नहीं रहे, इसके लिए मुझे आपका सहयोग चाहिए। और सहयोग के लिए मैं स्वयं आपके साथ खड़ा हूं, आपकी समस्याओं के समाधान के लिए। भाई, आप अपनी जन्म कुंडली का अवलोकन कराना चाहते हैं, आप अपनी जन्म कुंडली बनाना चाहते हैं, आपको बहुत सी चीजों की जानकारी चाहिए, तो मैं आपके साथ खड़ा रहूंगा, पूरे साल खड़ा रहूंगा, जब तक जीऊंगा तब तक खड़ा रहूंगा। नंबर आ रहा है, इन नंबरों पर संपर्क करिए, आप मेरे से बात करिए। लेकिन इसकी एवज में गायों के लिए चारे की व्यवस्था कर लीजिए। और इसीलिए मैंने कहा था कि भाई थोड़ा दिन इस समय मैं परेशानी में हूं और मेरी गायें चारों को लेकर थोड़ी सी परेशान हैं। ऐसा हृदय से आया, लोगों ने कहा कि राष्ट्र आपसे प्यार करता है Daatimaharaj, एक बार निवेदन करिए। तो मैं दान नहीं मांग रहा हूं, फिर भी मैं अभी भी मैं मेरा ये अहंकार नहीं साथियों, मेरा राष्ट्र सर्वोपरि है। मैं ये नहीं कह रहा हूं, मैं ये कह रहा हूं मैं परिश्रम करूंगा आपके लिए और परिश्रम के एवज में गायों के लिए चारे की व्यवस्था करिए। शनि भगवान आपकी रक्षा करे और आपका जीवन सदा खुशियों से भरा रहेगा, ऐसा मेरा निवेदन। और वे लोग जो सक्षम है, सामर्थ्यवान है और जिन्हें Daatimaharaj के ज्योतिषीय समाधान की आवश्यकता नहीं, तो उनको मेरा प्रणाम। क्योंकि बहुत से लोगों को मैंने देखा है पिछले एक महीने में लगभग लगभग 20 से 25-50 लोग ऐसे भी हैं। मैं उन सब के प्रति अपना आभार प्रकट करता हूं और ये सहयोग मैं जीवन भर याद रखूंगा। मित्रों, समय ऐसा है कि मेरी परिस्थिति आर्थिक दृष्टिकोण से अनुकूल संकेत नहीं दे रही है, इसलिए मैंने राष्ट्र से कहा कि शनिधाम गौशाला में परेशानी नहीं चाहिए। सरकार सपोर्ट कर रही है, अपनी सीमाओं में रहते हुए जो सरकार करती है, लेकिन उससे पूरा नहीं पड़ता है, ये आप भी जानते हैं। शासन की अपनी एक सीमा है और अपनी मर्यादा है, और शासन के पास और बहुत से काम है। लेकिन फिर भी मैं आप सभी का धन्यवाद देते हुए हृदय से पुनः एक बार निवेदन करना चाहता हूं कि आपको लगता है कि Daatimaharaj के साथ शनिधाम गौशाला में खड़ा रहना है, नंबर है, जरूर सहयोग करें। मेरा कोई दबाव नहीं है, प्रार्थना थी। ओम नमो नारायण, ओम नमो।